आप से बहुत बहुत स्वागत है दिए वी स्कूल ऑल ओवर इंडिया से वेकेंसी आ रही है अलग अलग अड़र्टीजमेंट जो है रिलीज हो रही है आपने कई सारे न्यूस पेपर में भी देखा होगा लोकल न्यूस पेपर में आप जिस स्टेट से आप जिस राज्य से करते हैं वहां से आपने वेकेंसी देख्यों कि बड़े बड़े नंबर पर वेकेंसी आ रही है तो अभी तक मैंने देख लिए पंजाब से यूपी से उत्तरप्रदेश चात्यजगड मध्यप्रदेश बिहार जारकंड दिल्ली गुरुग्राम और इसके अलावा कई सारे और अभी देख्यों से नाव बंपर वेकेंसी करके विझ्यापन आ रहे हैं तो पहली बार ऐसा हो रहा है कि से सबसे पहले तो यह जानेंगे कि इसमें क्या क्या अट्वेटीजमेंट में दिया गया है और जो चीज़े बताई गयी उसके साब से कैसे अप्लिकेशन करना है कि प्रॉसेस क्या होगा और फिर चेसे होगई और इसके बाथ में ज़रूरे अपसे डिसकस्क्रणा करूंगे कि आप्लिकेशन करना है यह नहीं करना आप्लिकेशन किसी को अल्री काम कर रहे हैं । और बहुत बढ़ी भड़ा के बहुत सारे पैसे जमा करो तो यह भी एक स्ट्राट्जी की है। पैसे जमा करने की लेकिन फिर भी डीटेल आरहि हैं इसाट से बीलॉंग करते हैं आप अपने स्टेट की वेकेंसी की नोटिफिकेशन चाहते है तो आप अपना स्टेट लिखे और आप अपना दें कि अपलाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए पहले पूरी बात मेरी वीडियो में सुन लें तो चले चलते इस वीडियो में सिर्फ में दिल्ली और गुरुग्राम पे फोकस करें हूँ ऐसे अलग अलग स्टेट से जो अलग अलग वीडियो बना दूंगे इस वीडियो में दिल्ली और गुरुग्राम के जो अडवर्टीजमेंट आईवी है उसको कवर करेंगे डिएवी स्कूल्स दिल्ली और गुरुग्राम मैनेजड वाई डिएवी कॉलेज मैनेजिंग कमीटी चित्रगुपता रोड द्य अप्लिकेशन और इन्वाइट फर्म 19 अक्टोबर तो अप्लिकेशन करने की जो तिथी अन्तिम तिथी है लास्ट डेट है वह 8 नमेंबर 2024 दिल्ली में जो भी यहां पर बताएगा है दिल्ली में जितने भी डिएवी स्पूल से उन में भर्तियां यह करेंगे रेगुलर भ सब्सक्राइब करने वाले इंग्लिश इंदी संस्कित मैट साइंस सोशल साइंस कंप्यूटर आट एंड क्राफ में इंटिंग स्कल्प्चर म्यूजिक वोकल डान्स फिजिकल एजुकेशन यह सारे सब्जेक्ट हैं जिन में भर्तियां होने वाले हैं प्याटी में इंग्ल अब इसमें जो स्कूल हैं जहां पर यह सारी वेकंसी फिल की जाएंगी आप देखेंगे कि पूरी लिस्ट है यह से चेक करते जा सकते हैं यह सारे जो है दिली में अशोक विहार में है तो दयानंद विहार में हैं नॉर्थेक्स मॉडल टाउन में इस्ट ऑफ कैलाश चैक्टर में ताहच है ऐस सकूल में सेक्टर फचाथ एमटी में और साओथ अंड में हैं ताहट में हैं असलेक्टेरिया रख रहे हैं इसकी तो सेलेक्षीं का再ीशन क्राइड में बात ये इनके केसे करने लेघे कर लिए सबसղ पहले हैं बहुत जान करने हैं कि aren't squee पड़ी जांटरा के इनके सैलरी कॉंट्राक्ट पेय।lenे कंच्छ और जालिया से जाए हैं देंगे हो सकता है लेकिन 30-35,000 के उपर यह नहीं देते हैं ठीक है इसमें भी लोग काम करने के लिए 30,000 में भी अभी बेरोजगारी हैं अनेम्प्लाइमेंट है तो 30,000 सब्सक्राइमें 30,000 में भी वर्योदों करने में ट्रीग वर्योंर करने दारे लिए कंडिट को करते हैं दो कहां चैख है ड्रीगोलइन अच्छी ए हम अच्छी पेंट करनी होती है इल्सवासा में गर्या 30-45,000 पर भी काम करने के लिए जो interested है candidate उनके लिए ठीक है अब बात कर लेते हैं कि क्या यह vacancies जो बता रहे हैं यह vacancies है इसके पहले यह देखेंगे कि इनका जो आप apply कर भी सकते हैं या नहीं कर सकते हैं करने के लिए इनका बताया हुआ है कि जो TGT और PRT वाली पोस्ट है वो उसके लिए सीटेट या एस्टेट होना mandatory होगा तो सीटेट होगा दिल्ली में तो सीटेट ही चलेगा तो TGT के लिए सीटेट 2 होना चाहिए और PRT के लिए सीटेट 1 एस्टेट तो गुरुग्राम में 50 परसंट या अबब मार्क कम से कम ग्राजवेशन या पोस्ट ग्राजवेशन में होना चाहिए और 35 यह बिलो वाले कैंडिडेट ही जो है ना सिर्फ फर्म भरें क्योंकि 35 यह अबब हो गया है जिनका उनको वैसे भी हायर वो नहीं करेंगे हां कुछ कैंडिडेट हैं जिन काल ईकंडिडेट ही तो यह कंड़िशन है उसके बाद यह एपलाई कैसे कर अभी है क्या करेंगे सबसे पहले आपको बता रहे हैं कि उप्लाईं करेंगे उसके एक साट्लिस करेंगी उनको लगई का कि यह ।ो एक टीन साय है तीन से डि आप स्क्री जब works al उसके बाद वो शॉट लिस्टिंग करेंगे जिस केंडिडेट को पाएंगे कि ये सुटेबल केंडिडेट उनको वो बताएंगे कि आप हमारे एक CBT एक्जाम में बैठो जैसे आर्मी पबिक स्कूल में होता ना एक एक्जाम कंड़क्ट कराते हैं और फिर वो आपको स्कोर क अभी नहीं करेंगे सिर्फ CBT की इंफोर्मेशन देंगे जब आप अप्लाई करेंगे तो शॉट लिस्ट करेंगे जिनको उनको CBT एक्जाम के बारे में बताएंगे प्रिष्ट के लिए फिर से पैसे लेंगे 300 अभी 300 ले रहें से लिए 300 ले सकते हैं क्योंकि पिछली बार इन्होंने CBT के लिए 300 ले लिया तो 300 प्लस 300 आपकी पेमेंट यहां पर हो गई ठीक है जब CBT के बारे में बताएंगे तो फिर आप अप्लाई करेंगे फिर उसके ब eligible candidate will register and make online payment on the DAV recruitment website for the CBT CBT के लिए फिर आपको बताएंगे फिर आपको register करना होगा फिर online payment करनी होगी 300 रुपए या 500 रुपए 300 या 500 फिर वो आपको CBT के बारे में बताएंगे और फिर CBT जिनका qualify हो जाएगा उनको अगर उनको बुलाना होगा तो demonstration and interview के लिए बुलाएंग पर पढ़ाई हो रही है तो इतनी सारी वेकेंसी इतना सारा स्कूल हर स्टेट से दिखा रहे हैं और CBT एक्जाम के लिए आपको बुला रहे हैं अभी 300 रुपए ले रहे हैं फिर CBT के लिए 300 रुपए ले रहे हैं तो यह 600 रुपए की पर candidate कमाई करने का एक अच्छा आसा स्टेट कांडिटेट है कि नहीं अपलाई करना है एक और यह CBT जो एक्जाम आप क्वालिफाई करेंगे इसकी वैलिडिटी भी सिर्फ वन एयर है वन एयर में अगर आपको कोई बुला लेता है स्पूल और आपको जॉब दे देता तो फिर भी ठीक है अदर्वाइस फिर एक साल के बाद इन्वालिड हो जाएगा CBT का जो एक्जाम आपने क्वालिफाई किया फिर 2026 में आपको फिर से एक्जाम देने के लिए वो फिर यही सारा पूरा का पूरा जो है ड्रामा करने वाले हैं तो इसलिए मैं वीडियो इसकी बना नहीं थी मेरे पास सारे अड़ अपर इडिटें तनी बात सुनने के बाद अभी भी आपको लगता है कि ठीक अपलाई करना चाहिए एक उपर्चुनेटी हाथ में शायद मिल जाए तो उस शायद के लिए अगर आप अपलाई करना चाहते है तो हाओ टू अपलाई क्या करना है फॉर्म दिया हुआ है यह आपको बढ़ लेना है जितने भी 10th onwards passing certificate है mark sheet है आपकी कोई identity proof है जो भी seated किया है आपने बीड किया है वो जो भी है उसके साथ में आप अपलाई करेंगे कहां पर अपलाई करेंगे आड़ बजे सुबह से दो बजे तक करेंगे फॉर्म भढ़ने के बाद थी अंड़ स्कूल बताएं करें में अब अब से थे हमें बज़ार्त करा खुड़ नहीं जाके यह ऐसुन वृ दिल्ली के लिए बुक्त अपट करना है सिद्ना दिल्ली की चैंटम घना साथ जाना और पर चाहसा करना है और गरुप पर्समनल वाले क सुबह दक्टकर आपको आपको पर तो हो गया यह प्रोसेस है अब इसको अगर अगर आप दिल्ली वाली अद्वर्टीजमेंट खुद चेक करना चाहते हैं तो आप कहां पर आएंगे डिये वी अशोका विहार के अफिशर वेबसाइट की लिंक में आपको प्रोवाइड कर देती हो यह एक वेबसाइट है इस ज़िए रिक्रूट्मेंट डियभी स्कुल दिल्ली अगर्डाशよねं और मेंको लुट्टी कर देखेंगे और इसके लिए इन्होंने सौर्ट में बता दिया प्री चाहिए और उसके लिए चाहिए 50% में चाहिए उसके बाद आपको प्र 100 निचर साच साहिको ग्राशुर्ट और पोस्ट गार्यों टीचर के लिए बीएड मांगते हैं और फिर CBT फर्म आएगा तो उसमें ठीक से क्वालिफिकेशन और अच्छे से बताई गई होगी या अगर आप कहेंगे तो मैं फिर से एक वीडियो बना दूंगी एक्जाक्ट क्वालिफिकेशन जो लास्ट यर इन लिंक आपको मेरे इसी यूट्यूब वीडियो के डेस्क्रिप्शिन बॉक्स में मिल जाएगी इसी वेबसाइट की इस पर ही आपको फॉर्म मिल जाएगे सारी प्रोसेस मैंने अप्लाई करने की बता दियो अफ्लाइन मोड में अभी अप्लाई करना है जो शॉट लिस्ट